वालीवूद काट्टेल और आपस में फ्रेंज को मिलवा कर नो डाउट अपने डिसीजन्स पे अपने फ्रेंज की मुहर भी चाहते हैं शायद यही रीजन रहा है कि आलिया भट ने डिसाइड किया अपनी बैस्टी आकांग्शा से रनवीर कपूर को मिलवाने का येस, you are hearing us absolutely right आलिया भट और रनवीर कपूर फिलाल ब्रमहासर की शूटिंग के लिए बलगेरिया में हैं जहां इन दोनों को जोईन किया आलिया की बैस्टी आकांग्शा रनजनने मगर ये नियूज यहीं स्पेशल नहीं होती जहां आलिया और आकांग्शा बलगेरिया की scenery इसको enjoy कर रहे थे इन दोनों को enjoy करते हुए किसी ने capture किया और ये स्पेशल फोटो भी ली ये और कोई नहीं बलकि आलिया के boyfriend रनवीर कपूर है मगर वेट ये बात हमें किसी और source से पता नहीं चले इस बात का declaration खुद आलिया ने दिया आलिया ने वो picture भी शेर की है जिसमें boyfriend रनवीर कपूर ने आलिया और उनकी bestie को बलगेरिया की खुबसूरत scenery के साथ क्याद गिया है और इसका credit खोले आम देती हुई नजर आई आलिया लिखती है the view and her too photo credit RK वेल इस photo को like किया उनकी would-be mother-in-law नीतु कपूर ने भी जहां नीतु कपूर ने इस photo को दिया है अपना thumbs up with a emoji of camera नीतु कपूर ने भले ही words का इस्तेमाल नहीं किया हो मगर कहीं न कहीं वो आलिया और रनवीर के relationship को support देती और अपनी हर बार अपनी approval देती नजर आ रही है जैसा कि पीछे उन्होंने रनवीर की किसी भी girlfriend के साथ नहीं किया वी आल नो नीतु कपूर को हमेशा रनवीर कपूर की girlfriend से problem रही थी और शायद ये बहुत बड़ा reason रहा था कि ममाज boy रनवीर कपूर कभी भी अपने के जीवी relationship में आगे नहीं बढ़ पाए चाहे वो तिपिका के साथ हो या कट्रीना के साथ मगर आलिया भट के case में नीतु कपूर का behavior थोड़ा different definitely नजर आ रहा है जहां वो would-be-bahu आलिया के साथ एक core dial relationship maintain करना चाहती है शायद यही reason है कि आलिया का birthday हो या आलिया और रनवीर का कोई भी conversation वो दोनों को अपना thumbs up और approval देती हुई नजर आती है जैसे कह रही हो कि हाँ इस रिष्टे के लिए वो बिलकुल राजी है फिलहाल आलिया और रनवीर ने भले ही अपने relationship को मीडिया में accept ना किया हो अगर indirect तरीके से अपने relationship को दिखाने से पता चलता है कि they are so much into love Stay tuned This is all from Miss Cocktail for now Do not forget to like this video and subscribe the channel to have every sip of Wollywood Cocktail